तब्सक्राइब जाएब देखा था था हाँ इसट्रुक्चर ओफ एन अपरेटिंग शिस्टम क्या रहता है मतलब जो अपरेटिंग सिस्टम के स्ट्रुक्चर होते हैं वो किस-किस टाइब के हो सकते हैं तो उसमें हमने study किया था कि structure चार टाइप के होते हैं, the first one is monolithic, the second one is layered and the third one is virtual machine and the fourth one is client server, ठीक है, तो हमने monolithic and layered structure को हमने अपनी last class में study कर चुके हैं and now the third one is virtual machine, तो basically virtual machine होती क्या है, तो जैसा कि हम समझ सकते हैं, virtual means जो चीज है नहीं, still वो चीज हमें दिखाई दे, मतलब वो चीज ना होकर भी work करे, ठीक है, तो virtual machine मतलब की virtually, मतलब वो machine exist नहीं कर रही है, still वो work कर रही है, that means हम बोल सकते हैं, जैसा हमारा computer है, ठीक है, हमारा computer है, हम उसमें एक operating system डालते हैं, जैसे windows हुआ, क्या बोलते हैं, और अपना i10 हुआ, या windows 8 हुआ, whatever, ठीक है, तो अब हम चाहते हैं, कि हमारा system है, उस पे एक operating system work कर रहा है, ठीक है, बट हमें दूसरा operating system भी जान डालना है, मतलब मालो हमें Linux की ज़रत पड़ गई है, हमें Linux पे भी work करना है, तो अगर हम दो operating system डालेंगे, या तो हमें double booting करना पड़ेगी, उससे क्या होगा, हम बार बार उससे तुरन तुरन स्विच नहीं कर सकते हैं, उसको स्विच करने में हमें काफी जाधा time हो लग जाएगा, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, basically, एक virtual computer बना लेते हैं, virtual machine, मतलब कि उसकी जितन अपना Linux को अगर इंस्टॉल कर देंगे, तो वो as a particular अपना system की तरह work करेगा, basically, वो एक particular system है नहीं, it means, वो virtually, virtually है, exist नहीं कर रहा है, but still हमने वो create कर दिया है, तो इस process को हम virtualization भी बोल सकते हैं, तो मतलब कि ऐसी machine, जो हमने बनाई है, but वो real में exist नहीं करे, still वो एक machine की तरह work करे, just like मैं एक example की तरह, आपको बता चुकी हूँ, ठीक है, अब हम देखते हैं कि यह किसने बनाया है, ठीक है, तो basically जो इसको developed किया है, वो किया था हमारा IBM ने, ठीक है, इसको हम पहले बोलते थे, CPCMS, इसमें जो CMS है, इसको क्या बोलते हैं, Conversionist Memory, Sorry, Monitor System, ठीक है, तो इसक पहले किस नाम से बोला जाता था, इसको, CPCMS, बट इसको बाद में change करके, क्या बोल दिया गया, VM370, VM means Virtual Machine, ठीक है, अब यह basically होता है, क्या है, अपने two different types के, जो क्या बोलते हैं, operating systems पढ़े थे, जैसे time sharing, multi programming, क्या बोलते है, multi processor, ठीक है, batch processing, तो यह जो हमारा virtual machine है, यह किस पर based है, basically time sharing and multi programming पर work करती है, तो हम जानते है time sharing क्या होती है, इसमें क्या करते हैं, हम हर एक process को एक particular time slot provide कर देते हैं, जिसमें कि क्या होता है, वो process उतने time के लिए execute होती है, अगर वो complete हो जाती है, then it is fine, अगर वो नहीं होती है, तो वो next process उसके बाद execute होने ल system हो जाती है, तो from the force से start करती है, जो remaining जितनी रहे गई हो, इसकी process execute होने के लिए लिए, that is called time sharing, अब multi programming क्या होता है, multi programming मतलब हम एक साथ कई सारे programs को execute कर सकते हैं, multi programming हम साथ में कर सकते हैं, ठीक है, तो यह इन दोनों पर based होती है, ठीक है, अब देसमें next है, the heart of this system, मतलब ज virtual machine है, उसका heart क्या होता है, इस monitor, ठीक है, virtual machine monitor, जो virtual machine का heart होता है, उसको हम क्या बोलते है, virtual machine monitor बोलते है, यह क्या करता है, run होता है on hardware, bear hardware पर, ठीक है, तो हमने यह virtual machine के बारे में इस वीडियो में discuss किया, मैंने आपको explain किया, कि virtual machine जो सबसे पहले बनाई गई थी, वो किस के च्रू बनाई गई थी IBM के च्रू बनाई गई थी and इसका पहले नाम CPCMS था जिसे बाद में चेंज करके VM370 कर दिया गया ये टू टिक्निक्स पर बेस्ट है फोस्ट वन इस टाइम शेरिंग इन दे सेकंड वन इस मल्टी प्रोग्रामिंग ठीक है और इसके जो हाट होता है उ I hope आपको ये समझ में आया हो and in our next class हम जो हमारा last topic रहे गया है इसका that is client server उसे हम discuss करेंगे अपनी next class में अगर इसमें कोई भी doubt or query आता है तो आप मुझे से comment section में बोच सकते हैं और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो please इसे जल्दी से like कर दीचे और अगर अ झाल